दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय सीईओ अजय स्ट्रोमनी ग्रुप। आज है 14 फरवरी सन 2024 बुधवार। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे जीरे के निर्यात पर। गौर जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से, और यदि शो पसंद आए तो लाइक अवश्य कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने राय जरूर दीजिएगा। दोस्तों यदि हम आमतौर पर देखें तो भारत जीरे का सबसे बड़ा निर्यातक और प्रोड्यूसर राष्ट्र माना जाता है। धनिया, जीरा दो ऐसे प्रमुख स्पाइसेज हैं जिसमें भारत अपना अग्रणी स्थान रखता है और भारत की से पूरा वर्ल्ड मानता है। आमतौर पर भारत से लगभग दो लाख टन जीरे का एवरेज एक्सपोर्ट होता है, लेकिन इस बार इसमें साल 2023 में देखें तो इसमें कुछ गिरावट थी। यदि हम आंकड़े देखें तो साल 2021-22 में भारत से दो हज़ार दो लाख चार हज़ार तीन सौ अट्ठासी टन का निर्यात हुआ था, जो साल 2022-23 में घटकर एक लाख छिहत्तर हज़ार ग्यारह रह गया है। ये वाणिज्य मंत्रालय का data है। दूसरी ओर यदि हम देखें तो यदि इस बार जीरे की बिजाई के जो आंकड़े राजस्थान और गुजरात से आए हैं, गुजरात कृषि विभाग के आंकड़ों से पता चलता है कि गुजरात में जीरे की बिजाई का क्षेत्र पिछले साल दो लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ तीस हेक्टेयर था से, से बढ़कर इस साल इसकी बढ़त 160 प्रतिशत जंप कर कर लगभग पाँच लाख इकसठ हज़ार तीन सौ छः हेक्टेयर के स्तर पर पहुँच गई है। इसी तरह से राजस्थान में भी जीरे का क्षेत्रफल छः लाख सत्तासी हज़ार सात सौ इक्यासी हेक्टेयर की ऊंचाई पर पहुँचने के समाचार हैं, जबकि निर्यात में साल दर साल के देखा जाए तो साल 2023 में गिरावट हुई है, क्योंकि इसके भाव काफ़ी ऊंचे थे। पिछले साल उत्पादन कम होने से और बाजार में भाव ऊंचा रहने से जीरे का निर्यात प्रभावित हुआ है। मसाले बोर्ड के आंकड़ों की देखें तो वित्त वर्ष 2023-24 की पहली छमाही में देश से केवल चौरासी हज़ार चार सौ पिचहत्तर टन जीरे का निर्यात हुआ है, जो पिछले पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि से लगभग 31 प्रतिशत कम है। विदेशी बाजारों में भारतीय जीरे की कॉम्पिटिटिवनेस घट गई थी, क्योंकि सीरिया, टर्की जैसे देशों का जीरा इससे काफ़ी कम दामों पर उपलब्ध था। हालत तो एक समय ऐसी हो गई थी कि जिसमें चीन को भारत से जीरे का विशाल निर्यात किया जाता था, वहाँ से जीरे का आयात करना पड़ा था। दोस्तों महत्वपूर्ण ये है कि इस साल जीरे की बिजाई राजस्थान और गुजरात में जो आंकड़े दिए हैं उसके मुताबिक काफ़ी बढ़ गई है और पिछले साल जीरे की बिजाई बहुत अधिक कम नहीं थी, लेकिन पिछले साल जीरे की बिजाई मामूली गिरावट थी, उस, उसके अलावा फसल खराब हुई थी, इस वजह से जीरे का उत्पादन काफ़ी घट गया था। लेकिन इस साल बिजाई भी अधिक है और अभी तक जीरे का उत्पादन अनुकूल होने की उम्मीद है।
इससे जीरे के भाव घटने से जीरे, जीरे का निर्यात अधिक होने की संभावना बन गई है। गौरतलब है कि शानदार उत्पादन और उम्मीद और कीमतों में आई भारी गिरावट से एक बार फिर जीरे का निर्यात प्रदर्शन अच्छा होने का अनुमान लगाया जा रहा है और विदेशी खरीदार भारतीय जीरे की तरफ तेजी से आकर्षित होने लगे हैं क्योंकि इसका मूल्य अब कॉम्पिटिटिव स्तर पर है। गौरतलब है कि गुजरात और राजस्थान में इस बार जीरे का शानदार उत्पादन होने का अनुमान है, जिससे साल 2023-24 मार्केटिंग सीजन में देश में इसका कुल निर्यात बढ़कर 2 लाख टन ऊपर पहुंचने का अनुमान लगाया जा रहा है। दोस्तों, ये एक अच्छा संकेत मिलेगा। साल 2023 में जीरे का घरेलू भाव बाजार भाव उछलकर सर्वकालीन यानी उच्च हिस्टोरिकल हाईएस्ट लेवल पे पहुंचने से इसका निर्यात प्रदर्शन काफ़ी कमज़ोर था और साल 2024 में ये बेहतर रहने की उम्मीद है। गुजरात और राजस्थान में इस बार बिजाई क्षेत्र काफ़ी बढ़ चुका है और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जीरे का दाम घटकर 3,700 से 4200 dollar प्रति टन के भाव आ चुके हैं, जो कि अक्टूबर साल 2023 में 5,907 से और 7,000 dollar के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया था, जो घट के अब 3,700 से 4200 रुपये पर dollar प्रति टन है। गौरतलब है कि फरवरी 2024 में देश से 14 से 15 हज़ार टन जीरे का निर्यात होने की उम्मीद है, जबकि मार्च में नई फसल की सप्लाई जोर शोर होने से निर्यात की रफ्तार और भी बढ़ सकती है। आगामी समय में त्योहारी मांग निकलेगी, जबकि जीरे का भाव काफ़ी हद तक <laughs> आकर्षक स्तर पर मौजूद रहेगा। मोटे अनुमान के तहत देश ने दिसंबर 2023 में करीबन 10,000 टन और जनवरी 2024 में लगभग 13,000 टन जीरे का निर्यात हुआ था। आमतौर पर मुस्लिम बाहुल्य देशों में रमज़ान के में फरवरी में जीरे की भारी आयात शुरू हो जाता है। वैसे भी इसका त्यौहार मार्च या अप्रैल में मनाया जाता है, मगर आयातक उससे पहले ही जीरे की की को इंपोर्ट कर उसका स्टॉक करते हैं। गौरतलब है कि मार्च से जून 2023 के दौरान जीरे का ग्लोबल बाजार मूल्य का स्तर 500 dollar टन की गिरावट हो सकती है और उस समय भारत में नई फसल की भारी आवक होगी। देश में जनवरी के दूसरे पखवाड़े से जीरे की नई आवक शुरू हो जाती है और मार्च में ये काफ़ी हद तक बाज़ारों में जीरा ही जीरा होता है। दोस्तों, ये है कि इस बार ये तो निश्चित है कि जिस तरह की परिस्थितियां नज़र आ रही हैं कि इस बार जीरे का निर्यात जमकर होगा और इससे निर्यातकों को केस को फ़ायदा हो सकता है। लेकिन पिछली बार जो कमाई निर्यातकों ने की थी उतनी कमाई होने की उम्मीद कम है, लेकिन मात्रा के आधार पर जीरे का एक्सपोर्ट की मात्रा दो गुनी तक बढ़ने की उम्मीद लगाई जा रही है। दोस्तों, आपको ये एपिसोड कैसा लग रहा है, आप अपनी राय अवश्य दीजिएगा। तो दोस्तों, हमारा channel आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। All the very best, good luck, happy trading.